नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि सुबह उठते ही स्त्री के साथ कौन सा एक गुप्त काम करने से आपके घर में धन की वर्षा होती है और आप भिखारी से राजा बन जाते हो। जी हाँ दोस्तों, किस प्रकार से आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम आपको chanakya niti के अनुसार बताना चाहेंगे, ऐसे अंगों वाली महिलाएं देती हैं धोखा और बनाती हैं गैर मर्दों से शारीरिक संबंध। कौन सी हैं वो औरतें, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों से हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए, और यदि आप रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। shamudrshastr में कई ऐसी बातें बताई जाती हैं जो महिलाओं के कई राज खोल देती हैं। ऐसे में shamudrshastr के अनुसार व्यक्ति के विभिन्न अंगों के आधार पर उसके स्वभाव के बारे में पता लगाया जा सकता है। तो दोस्तों, कौन से हैं वो अंग, आइए जानते हैं। दोस्तों, पहला अंग है, कहा जाता है कि जिस स्त्री की नाभि बड़ी और गहरी होती है यह शुभ लक्षण माना जाता है। जी हाँ, क्योंकि जिस स्त्री की नाभि बड़ी गहरी और दाईं ओर मुड़ी होती है, ऐसी स्त्री धन, सुख और संतान से संपन्न होती है। कहते हैं जिन स्त्रियों के पैर लंबे चिकने होते हैं वह देवी लक्ष्मी के समान शुभ होती हैं, और ऐसी लंबी टांगों वाली महिलाएं विरासत में ही सब कुछ ले लेती हैं और इस प्रकार की महिलाओं को शादी के बाद भी पैसों की कमी नहीं आती है। कहा जाता है कि जिन स्त्रियों की छाती चौड़ी होती है वे स्त्रियां साहसी, अहंकारी व क्रोधी स्वभाव वाली होती हैं और यह परिवार पर अपना सिक्का चलाने में कामयाब हो जाते हैं। कहते हैं जिन स्त्रियों की छाती लाल रंग की या फिर एकदम काले रंग की होती है वह स्त्रियां सुंदर व अधिक पुत्रों को जन्म देती हैं और सांसारिक छल प्रपंचों से दूर रहती हैं। कहा जाता है जिन स्त्रियों की छाती पर हल्के बाल होते हैं वे स्त्रियां अनेक पुरुषों के साथ रहने वाली होती हैं। ऐसी स्त्रियां अनेक पुरुषों से शारीरिक संबंध बनाती हैं, काम शक्ति में भी लिप्त रहती हैं। इनके पराये पुरुषों से शारीरिक संबंध होते हैं और ऐसी स्त्रियां झूठ भी खूब बोलती हैं, इनको झूठ से बिल्कुल भी परहेज नहीं होता है। ऐसी स्त्रियां आपका घर तहस नहस कर सकती हैं और आपका पूरा जीवन तबाह बर्बाद कर सकती हैं। इसीलिए दोस्तों, हो जाए सावधान। अब दोस्तों, आइए जानते हैं कि सुबह उठते ही स्त्री के साथ कौन सा एक गुप्त काम अवश्य करना चाहिए जिसको करने से आपके घर में धन की वर्षा होगी और आपके घर पर सदैव देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। दोस्तों, जिन घरों में पति पत्नी प्रेम से रहते हैं, ऐसे घरों में देवी लक्ष्मी वास करती हैं, ऐसे घर स्वर्ग से सुंदर लगते हैं। इसीलिए दोस्तों, पति पत्नी को सुबह उठते ही थोड़ा बहुत प्यार अवश्य करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों सुबह का समय बहुत ही संवेदनशील होता है और अगर ऐसे समय में आप थोड़ा सा भी प्यार कर लोगे तो आपके रिश्तों में खुशियां ही खुशियां होंगी और देवी लक्ष्मी आपसे बहुत ज्यादा प्रसन्न होंगी, जिसकी वजह से आपके घर में हमेशा देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी और आपके घर में खुशियों की वर्षा होती रहेगी। और ऐसे घरों में सदैव देवी लक्ष्मी पैसा बरसाती रहती हैं और ऐसे लोग बहुत जल्दी अमीर हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक था। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।